राधे राधे फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ऐसी मिठाई की रेसिपी जिसे हम एक गिलास दूध से बनाकर तैयार करेंगे और इसमें हम ना ही चीनी का यूज़ करेंगे ना ही घी का यूज़ करेंगे। बिना चीनी और घी के भी ये जो मिठाई है फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनके तैयार होती है और बनाना भी इसे बहुत ही आसान है और आप इसे व्रत में भी आप इस मिठाई को बनाकर इंजॉय कर सकते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और इस मिठाई में हम किसी भी केमिकल का यूज़ नहीं करेंगे, ना ही फूड कलर का यूज़ करेंगे और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी तरीके से इसे हम बनाकर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स देर नहीं करते हैं, रेसिपी शुरू करते हैं। स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Desi Kitchen में और मैं हूं ममता। तो फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है, उसमें मैं क्या करूँगी, एक ग्लास दूध ऐड करूँगी। तो ये दूध फुल फैट मिल्क है, उसे मैं डाल दूँगी और इसे हम अच्छे से उबाल लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपका दूध पहले से उबला हुआ है तो आपको उबालने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा इसे अब बस आपको गर्म करने की ज़रूरत है। लेकिन ये दूध जो मेरा हमने लिया है यहाँ पे, उसे मैंने कच्चा दूध ही मैं यहाँ पे ली हूँ, तो इसलिए मैं इसे पहले पाँच मिनट उबाल लूँगी। तो यहाँ पे हमें फुल फैट मिल्क का ही यूज़ करना है, इससे ही हमारी जो मिठाई है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रीमी बनके तैयार होगी। तो दूध हमारा यहाँ उबल गया है, इसे मैंने थोड़ा सा ठंडा कर लिया है। तो देखिए मैं इसे टच कर पा रही हूँ, इतना ही ठंडा हमारा ये दूध होना चाहिए। तो दूध को हमने अच्छे से ठंडा कर लिया है, हल्का सा गर्म है ये दूध। अब हम क्या करेंगे, इसमें आधा कप के करीब मैं यहाँ पे गुड़ ले रही हूँ। तो गुड़ को मैं पहले से ही छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर ली हूँ ताकि इसमें मेल्ट होने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो दूध के साथ मैं क्या करूँगी, गुड़ को अच्छे से इसे मेल्ट कर लूँगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने आधा कप के करीब गुड़ का यूज़ किया है। अगर आप मेजरमेंट परफेक्ट रखोगे फ्रेंड्स तो आपकी जो रेसिपी है बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार होगी। तो गुड़ के साथ हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे गुड़ का यूज़ किया है, आप यहाँ पे चीनी का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन हम ये जो मिठाई है बिना चीनी के बना के तैयार करेंगे, तो यहाँ पे मैंने गुड़ का यूज़ किया है। तो गुड़ जो है फ्रेंड्स वो हमारे दूध में अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसे हम छान लेंगे। तो यहाँ पे हमें छान कर ही यहाँ पे यूज़ करना है। ऐस इस तरह से करने से जो हमारे गुड़ में इम्प्योरिटी होती है, गुड़ में बहुत सारी गंदगी होती है, वो निकल जाएगी। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे जो दूध है उसे मैं छान लूँगी और ये हमारा दूध बनके तैयार हो गया है। इसे हम साइड में रखते हैं। तो हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे मिक्सी का जार लिया है और उसमें मैं एक कप यहाँ पे नारियल का बुरादा मैं इसमें ऐड कर दूंगी। तो आप देख सकते हो पूरा भर कर मैंने एक कप यहाँ पे लिया है, बल्कि इसमें मैंने ऊपर तक अच्छे से इसे भर दिया है। दो चम्मच इसमें एक्स्ट्रा मैंने लिया है, वो हम क्या करेंगे मिक्सी में ऐड कर देंगे। और पंद्रह से बीस यहाँ पे काजू मैंने लिए हैं, वो ऐड कर देंगे। तीन इलायची ऐड कर देंगे। तो मैं यहाँ पे छिलके के साथ ही यूज़ कर रही हूँ, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा हमारी रेसिपी में। और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो हमें इसे पल्स मोड पे ग्राइंड करना है। और आप देख सकते हो फ्रेंड्स ये बहुत अच्छे से ग्राइंड हो गया है।
अब इसी में मैं क्या करूँगी, एक कप यहाँ पे मैंने मिल्क पाउडर लिया है। तो आप देख सकते हो मिल्क पाउडर वन कप ही लिया है मैंने, इसमें से एक चम्मच मिल्क पाउडर कम है और ये डालने के बाद ही हम इसे क्या करेंगे, अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो ये मिक्सचर हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है। अब हम इस पैन में इस मिक्सचर को डाल देंगे और और बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें इसे रोस्ट कर लेना है। तो हमें इसका कलर बिल्कुल चेंज नहीं करना है, बस हमें इसे हल्का सा रोस्ट कर लेना है ताकि जो भी इसमें मॉइस्चर होगा वो ख़त्म हो जाएगा और हमारी जो मिठाई है बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगी। तो हमें इसे एकदम लो फ्लेम पे ही इस तरह इसे रोस्ट करना है क्योंकि हमने इसमें मिल्क पाउडर ऐड किया है। मिल्क पाउडर जो होता है ना फ्रेंड्स, वो बहुत जल्दी जलने लगता है, इसलिए हमें यहाँ पे लगातार इसे चलाते रहना है और इसे लगातार चलाते हुए हमें इसे हल्का सा रोस्ट कर लेना है। तो आप देख सकते हो हमने इसका कलर बिल्कुल हमें इसे चेंज नहीं किया है और लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं इसे रोस्ट करते हुए और आप देख सकते हो ये बहुत ही अच्छा सा हमारा ये जो मिक्सचर है रोस्ट होके तैयार हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे साइड में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो भी चीज़ें हम यूज़ करेंगे उसके बाद हमें इसे ठंडा करके ही यूज़ करना है। तो ये देखिए मिक्सचर हमारा बहुत अच्छे से रोस्ट हो गया, इसे हम साइड में रखते हैं ताकि जो मिक्सचर है हमारा ठंडा हो जाए। उसके बाद हम यहाँ पे रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो मिक्सचर जो है हमारा बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है, मैं इसे टच भी कर पा रही हूँ। अब हम क्या करेंगे, जो दूध हमने बना के रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो जो मिक्सचर और दूध दोनों हमें यहाँ पे ठंडा ही होना चाहिए, हमें इसमें गरम-गरम ऐड नहीं करना है। अगर आप गरम-गरम ऐड करोगे फ्रेंड्स तो इसमें बहुत सारी गुठलियाँ बन जाएंगी, जिससे हमारी मिठाई बिल्कुल ख़राब हो जाएगी, बिल्कुल अच्छी नहीं बनेगी। तो ये आपको बहुत ध्यान रख के ये काम करना है कि यहाँ पे दोनों चीज़ों को हमें ठंडा करके ही यूज़ करना है। और यहाँ पे हम सभी दूध ही मैं इसमें ऐड कर दी हूँ और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सबसे पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम इसे गैस पे रखेंगे। तो यहाँ पे मैंने दूध सभी डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हो बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसे गैस पे रखेंगे और इसे भी फ्रेंड्स लगातार चलाते हुए हमें यहाँ पे इसे बिल्कुल ड्राई होने तक इसे पकाना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे पहले मैंने गैस की फ्लेम को हाई रखा, उसके बाद यहाँ पे मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें इसे पकाना है। तो थोड़े टाइम के लिए ही मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम को हाई रखा था ताकि जल्दी से ये हमारा थोड़ा सा जो रेसिपी है जल्दी से बन के तैयार हो जाए। लेकिन मैं यहाँ पे लगातार चला रही हूँ क्योंकि हमने मिल्क पाउडर इसमें ऐड किया है जो बहुत ही जल्दी जो होता है ना तवे पे तले पे चिपक जाता है। तो यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पे हमेशा लगातार चलाते हुए ही इस मिक्सचर को पकाना है। और आप देख सकते हो थोड़े टाइम में ही ये बिल्कुल।
ड्राई हो गया है, लेकिन हमें यहाँ पे बिल्कुल इसका मॉइस्चर ख़त्म करना है, बहुत ज़्यादा ड्राई बनाना है। जब तक ये पैन छोड़ने लगे तब तक हमें इसे इसी तरह से रोस्ट करना है। तो ये देखिए यहाँ पे पैन छोड़ने लगा है, लेकिन फिर भी अभी भी थोड़ा सा मुझे ये गीला लग रहा है, तो मैं इसे थोड़ा और यहाँ पे रोस्ट करूँगी। तो फ्रेंड्स आपको ये जो काम है बहुत आराम से करना है, बिल्कुल पेशेंस के साथ करना है, तभी आपकी जो मिठाई है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और परफेक्ट बन के तैयार होगी। यहाँ पे आप देख सकते हो जो मिक्सचर है मेरा बहुत अच्छे से थिक हो गया है और जब मैं इसे फैला रही हूँ तो आप इसका टेक्सचर देख सकते हो। बिल्कुल जब इस टेक्सचर का यहाँ पे हमारा ये जो बैटर है तैयार हो जाएगा, उस समय हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हम हल्का सा ठंडा कर लेंगे। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे एक छोटा सा कंटेनर लिया है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे किसी भी बर्तन का यूज़ कर सकते हैं। इसमें मैंने बटर पेपर लगा दिया है, थोड़ा सा यहाँ पे घी से मैंने ग्रीस कर दिया है। वैसे तो आप इस मिक्सचर को किसी भी ट्रे में आप इस से बिना बटर पेपर के भी आप डाल के इसे सेट कर सकते हो, लेकिन मैंने इसे थोड़ा सा लगा लिया ताकि ये ईज़िली निकल सके। उसके बाद जो हमने मिक्सचर था वो हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से हम इसे सेट कर देंगे। तो इस तरह से दबाते हुए हमें चारों ओर अच्छे से इसे हमें सेट कर लेना है। ऊपर से थोड़ा सा हम इसे चिकना कर देंगे और आप देख सकते हो हमने इसे इस कंटेनर में अच्छे से सेट कर दिया है। इसे हम 15 से 20 मिनट या आधा घंटा के लिए इसे हम इसी तरह से छोड़ देंगे, उसके बाद हम इसे कट करेंगे। तो यहाँ पे आधा घंटा के करीब हो गए हैं, 35 मिनट के करीब। अब मैं इसे निकाल लूँगी और आप देख सकते हो बहुत ही ईजिली ये निकल गया है और अब हम इसे कट करेंगे। तो फ्रेंड्स आप इसे मन चाहे पीसेस में कट कर सकते हैं और मेरे कटने के तरीके से ही आप समझ सकते हो फ्रेंड्स ये कितना ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार हुआ है। बहुत ही इजी सिंपल क्विक सी रेसिपी है। घर के लिए कभी भी कोई स्वीट बनाना हो फ्रेंड्स तो आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। सबसे पहली बात यह है कि हमने इसे घर पे बनाया है और फ्रेंड्स इसमें हमने कोई भी फूड कलर वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं किया है, चीनी का भी यूज़ नहीं किया है। बहुत ही हेल्दी तरीके से मैंने ये तैयार किया है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और आप देख सकते हो हमारी जो मिठाई है कितनी ज़्यादा परफेक्ट बन के तैयार हुई है और आप इसे मन चाहे पीसेस में आप इसे कट कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे तरबूजे के बीज से इसे थोड़ा सा डेकोरेट कर दूंगी। आप चाहो तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स भी यहाँ पे उससे भी आप इसे डेकोरेट कर सकते हो, जिससे हमारी मिठाई बिल्कुल मार्केट जैसी लगेगी और खाने में भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और टेस्टी सी रेसिपी है। तो यहाँ पे मैंने सभी मिठाई बनाकर तैयार कर लिए हैं और आप देख सकते हो सिर्फ एक गिलास दूध से यहाँ पे करीब एक किलो भर के मिठाई यहाँ पे बनके तैयार हुई है, क्योंकि आप देख सकते हो कितना सुंदर सा कलर हमारे मिठाई के ऊपर आया है और मैंने इसमें कोई भी कलर वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं किया है।
और ये खाने में भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो फ्रेंड्स अगर आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक का बटन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएँ कि आपने ये रेसिपी बनाई तो आपको कैसी लगी। आप इस रेसिपी को व्रत में भी बनाकर आप इसे इंजॉय कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आप ये जो मैं रेसिपी बनाई हूँ, अगर एक एक स्टेप आप अगर आप अच्छे से फॉलो करते हैं तो आपकी जो मिठाई है बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगी। तो मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ, आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट बनते हैं, खाने में भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। इस तरह से आप देख सकते हो बिल्कुल इसका जो स्वाद है ना बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आता है। आप अगर एक बार बनाओगे इसे तो बार बार बनाना चाहोगे, मार्केट की जो मिठाई होती है आप उसे भूल जाओगे। तो फ्रेंड्स आप भी इसी तरह से बनाएं और इन्जॉय करें। तो फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में। Okay bye and take care friends.